EMotorad X1, EMotorad X2 और EMotorad X3 तीनों electric cycles का आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं। जो चैनल देखते हैं उन्हें पता है X1, X2, X3 तीनों का इंडिविजुअल वीडियो आ चुका है। जो नहीं देखते हैं उन्हें मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। एंड हम आज ये कंपैरिजन करेंगे एंड हम देखेंगे कि भाई साइकिल के अंदर क्या सिमिलैरिटीज़ है, क्या डिफरेंसेस है, क्या प्राइस पॉइंट है, किन लोगों को कौन सी साइकिल खरीदनी चाहिए एंड इन द एंड तीनों में से सबसे बेस्ट साइकिल कौन सी है। तो यही आज का वीडियो होने वाला है। Like share subscribe, you guys know this drill and now let's get to the video. People first thing we'll see एक एक साइकिल धीरे धीरे। ये EMotorad X1 है। फ्रेम देखो एकदम अप टाइट डंडा देखने के लिए आप लोग को मिल जाता है भाई। ये उसकी बैटरी है जो कि आप निकाल सकते हो थ्रू this चाबी। अगर ये चाबी का इग्निशन है, यहाँ पे आप लोग देखो तो when you switch it on तो ये इंडिकेटर के ऊपर लाइट आ जाती है and this is what the throttle is. देख लो थोड़ा आगे भाग रही है cycle. Yes, so this is it. Single speed gear cycle है। यहाँ पे पीछे इसकी मोटर यहाँ पे दी गई है एंड 27.5 इंच के आपको टायर्स देखने के लिए मिल जाते हैं ये वाली साइकिल के अंदर। अब चलते हैं EMotorad X2। Visually सबसे बड़ा चेंज, इसका डंडा जो है वो थोड़ा सा नीचे कर्व्ड है। This is also high tensile steel frame as well, वो भी हाई टेंसाइल स्टील फ्रेम ही था। इसके अंदर भी बैटरी आप लोग को निकाल सकते हो आराम से एंड then आप इसको चार्जिंग के लिए डाल सकते हो। यहाँ पे आपको स्क्रीन जो है वो ये साइड देखने के लिए मिल जाता है। ये इसका कवर है ऊपर, तो अगर आप इसको स्विच ऑन करोगे so this is what you get. तो अगर आप थोड़ा थ्रॉटल दोगे तो ये इस तरह से आगे बढ़ती है, ठीक है। You see the screen यहाँ पे। एंड टायर्स की तरफ अगर चलो 27.5 इंच के टायर्स इसके अंदर भी देखने के लिए मिल जाते हैं, Hardtex tyres as well. Single speed cycle, motor यहाँ पे पीछे दी गई है। Now coming to EMotorad X3, यहाँ पे आपको बैटरी देखने के लिए नहीं मिलेगी क्योंकि बैटरी जो है वो फ्रेम के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। एंड सबसे बड़ा डिफरेंस अगर आप लोग देखो यहाँ पे, ये रहा इसका स्क्रीन, ये डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है। यस, थोड़ा सा अगर हम पीछे चलेंगे भाई तो आपको यहाँ पे इवन, uh, मोटर तो यही है, this is also single speed gear, पर आपको इसमें हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक्स देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि दूसरे में भी था, ऐसा नहीं है, इसके अंदर भी आपको डिस्क ब्रेक्स देखने के लिए ही मिल जाते हैं। बाकी साइकिल्स में भी यही था। पर एक चीज़ और, टायर्स अगर आप देखो तो भाई टायर्स के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आ रहा होगा। These are Hardtex 700 CC tyres जो कि बहुत ज़्यादा मोटे हैं एंड इनकी quality comparatively to the other cycles काफ़ी ज़्यादा बेटर है। अब मैं कुछ सिमिलैरिटीज़ बताता हूँ आपको साइकिल के अंदर। X1, X2, X3, steel frame, steel frame, steel frame, तीनों के अंदर स्टील फ्रेम ही मिलता है आपको।
बैटरी कैपेसिटी जो है वो 36 वॉल्ट्स 7.65 AH लिथियम आयन X1 के अंदर और X2 के अंदर सेम इसके अंदर भी मिल जाती है, लेकिन इसके अंदर 7.65 नहीं है, 7.0 AH लिथियम आयन बैटरी है। तो बस ये एक थोड़ा सा फ़र्क है। मोटर की कैपेसिटी भी उतनी ही है भाई, वही 36 वॉल्ट्स वाली 250 वॉट्स वही सेम है। एक और क्या है इसके अंदर कि जो डिस्टेंस आप ट्रैवल कर सकते हो, the range maximum 40 kilometres, 40 kilometres, 40 kilometres, but वो पेडल असिस्ट सिस्टम के ऊपर है और तीनों के अंदर पेडल असिस्ट सिस्टम है। That means जब आप पेडल करते हो और आप साइकिल को थ्रॉटल पे भी चला रहे हो तो maximum range that you can generate is 40 kilometres, that's it. एक चीज़ और है कि तीनों की टॉप स्पीड भी 25 किलोमीटर्स पर आ रही है, लेकिन जब आप इसको पेडल असिस्ट सिस्टम के साथ चलाते हो तो काफ़ी ज़्यादा आगे तक जाती है, 33, 34 तक तो आराम से जाती है। ये जब आप इंडिविजुअल वीडियोस देखोगे ना जो मैंने तीनों के बताए, तब आप ये बात समझ जाओगे। So go and watch those videos as well. Now I tell you the prices of this cycle, जहाँ पे एक्चुअल डिफ्रेंसिएशन हमारा स्टार्ट हो जाता है। EMotorad X1 आपको मिलती है 23,999 रुपीज़ की। EMotorad x2 आपको मिलती है 26,799 के अराउंड, मोटा मोटे 27,000 पकड़ लो ये cycle. And EMotorad X3 आपको मिलती है 32,999 रुपीज़ की। तो अगर आप देखो तो X1 23,999 यानी कि 24,000 और ये 33,000, इसके अंदर आपको फ़र्क कितना देखने के लिए मिल जाता है, 9,000 का फ़र्क। ये दोनों के बीच में आपको 4,000 3,000 का फ़र्क देखने के लिए मिल जाता है, पर ये और ये के बीच में आपको 9,000 का फ़र्क देखने के लिए मिल जाता है। अब ये फ़र्क कहाँ पे लाई करता है और क्यों है ये प्राइस का फ़र्क, ये मैं बताता हूँ। Coming to our very first difference, X1, X2, X3 में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है, इसके अंदर जो बैटरी है ये आप निकाल के चार्ज कर सकते हो, X2 में आप बैटरी निकाल के चार्ज कर सकते हो, पर EMotorad के अंदर X3 के अंदर आप बैटरी निकाल के चार्ज नहीं कर सकते क्योंकि इसकी जो बैटरी है वो फ्रेम के अंदर ही है। सेकेंड बहुत सबसे बड़ा डिफरेंस, X1 के अंदर स्क्रीन नहीं मिलता, you just get a sort of an indicator, power indicator. X2 के अंदर आपको एक ठीक ठाक सा स्क्रीन मिल जाता है, डिस्प्ले, और X3 के अंदर आपको काफ़ी विविडली एक अच्छा दिखने वाला स्क्रीन मिल जाता है। Now the third फर्क between among X1, X2 and X3 is the tyre quality. इसका सेम टायर है 27.5 इंच, इसका सेम टायर है 27.5 इंच, बट इसके अंदर आपको 29 इंच के 700 सीसी हार्टेक्स के मोटे टायर देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि राइड क्वालिटी के ऊपर एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। अगर आप इंडिविजुअली देखना चाहते हो, EMotorad X1 का वीडियो बना है, EMotorad x2 का बना है, EMotorad X3 का भी वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, इंडिविजुअली आप लोग वहां जाके देख सकते हो। And then come back to this video so that you are contextually and references आपको पता है मैं किसकी क्या बात कर रहा हूँ। पर हाँ, यही फ़र्क है तीनों के बीच में, जो कि मेजर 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 फ़र्क है। और एक और फ़र्क है जो कि है बैटरी कैपेसिटी का। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था 7.65 AH एम्पर्स, Ampere hertz, 7.65 H ampere hertz and 7.0 AH यानी कि एम्पियर हर्ट्ज। तो बस वो 0.65 का थोड़ा सा फ़र्क है। बाकी X1, X2 और X3 में जो फ़र्क एक और है वो है क्वालिटी ऑफ द राइड का, जो कि X3 का hands down hands down hands down better है comparatively to X2 and X1, क्योंकि ये थोड़ी सी ज़्यादा स्टर्डी है, ज़्यादा इसका हैंडल बार थोड़ा वाइड है। अगर आप इसको एक्चुअली, क्योंकि तीनों एम टी बीज़ है और इसको आप अगर एक्चुअली ट्रेल्स के ऊपर लेके जाओगे, उबड़ खाबड़ स्पेसेस पे लेके जाओगे, तो ये एक्चुअली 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 अच्छा परफॉर्म करेगी। X2 and X1 भी करेगी but not as good as the X3 जो कि करेगी। बट अब X1 और X2 में अगर आपको चूज़ करना हो तो I will obviously tell you कि go for an X1 and not an X2, क्योंकि ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम ही यार, आपको 3000 का फ़र्क और पड़ जाता है, तो माइट एज वेल ठीक है स्क्रीन नहीं मिलेगा बट you know कि आपकी बैटरी कितनी है, तो क्या जो यूसेज है ना वो आपको उस हिसाब से ही करनी पड़ेगी। बट हाँ, अगर आप बहुत कैलकुलेटेडली जाते हो कि हाँ मेरा 10 किलोमीटर रोज़ इधर है, फिर 12 किलोमीटर इधर है, या जिस तरह से भी है, तो you might need an indicator. अगर आपका वैसा सीन नहीं है तो फिर X1 might be a wiser choice comparatively to the X2। But if you have money तो फिर you can buy an EMotorad X3 as well. 24,000, 27,000 and 33,000, ठीक है। कितना फर्क 24 27,000 में 3,000 रुपीज़ का फर्क, 27,000 33,000 में कितना फर्क हो गया, 6,000 का फर्क। टोटल फर्क कितना हो गया अगर आप लोग X1 X3 में देखो 9,000 का फर्क। अब ये फर्क को थोड़ा और डीप में घुसते हैं। अब अपन करते हैं X1 versus X2 2 मिनट के लिए, ठीक है। X1 और X2 के अंदर सिर्फ एक ही मेजर फर्क है, वो की है फ्रेम का एंड इसके स्क्रीन डिस्प्ले का, that is it. X1 उन लोग को ले लेनी चाहिए भाई जो इतने कैलकुलेटेड नहीं जाना चाहते, जो कि जानते हैं कि पास पास में ही चलानी है या डिलीवरीज टाइप के लिए, ग्रोसरीज टाइप के लिए, और, और as a secondary sort of vehicle और sort of transportation they need, तो सही है। अदरवाइज आप X2 प्रॉपरली ले सकते हो। तो ओनली थिंग थोड़ा सा मेरे को मैटर करता है X2 के अंदर कि इसका डंडा नीचे है, तो sort of like it is very comfortable indeed, but थोड़ा सा यार है। लेकिन आपको इसके अंदर स्क्रीन मिल जाती है, अब स्क्रीन मिल जाती है तो आप देख सकते हो भाई कितनी बैटरी बची है, कितने किलोमीटर्स चला है, कितनी स्पीड के ऊपर आप चल रहे हो, तो ये सारी चीज़ें आप और बेटर देख सकते हो साइकिल के अंदर। बाकी तो सारी चीज़ें सेम ही है दोनों X1 और X2 के अंदर। मेरी अगर मानो तो सिर्फ यही फ़र्क है। अगर आप कैलकुलेटेड चलाते हो गो फॉर एन X2, आपको पता है आपके 10 किलोमीटर आने जाने हैं, एंड थोड़ा सा स्केप्टिकल हो सकते हो कि भाई मेरे कितने किलोमीटर्स और कितनी रेंज बची हुई है, क्योंकि क्या है तीनों साइकिल्स के अंदर एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आप लोग को कि जो चार्जिंग टाइम है ना वो भी सेम ही है, 4 घंटे में 80% चार्ज तीनों साइकिल्स हो जाती है। तो अगर आपका कैलकुलेटेड ट्रैवल है, स्केप्टिकल है थोड़ा सा रेंज का, तो भाई X2 खरीद लो। अगर आपका ऐसा नहीं है, कंफर्म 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 X1 आप आराम से खरीद सकते हो, क्योंकि तीनों के अंदर देखो जो मेजर मेजर चीज़ें ना आपको राइड क्वालिटी अच्छी मिल जाती है, सब कुछ है। मैकेनिकल डुअल डिस्क ब्रेक्स भी तीनों के अंदर X1, X2 और X3 के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। अब हम चलते हैं X2 versus X3 में। यहाँ पे आ जाता है काफ़ी सारे वाइड डिफरेंसेस, क्योंकि X3 के काफ़ी मोनोक्रोमिकल कलर्स है, काफ़ी मोनोक्रोम है, काफ़ी ज़्यादा स्टर्डी, बेटर एंड एक्चुअली पता भी नहीं चलता इलेक्ट्रिक साइकिल है, क्योंकि ये जो इसका फ्रेम है इतना पतला है, you don't know कि इसके अंदर एक्चुअली बैटरी है। यहाँ पे ऑब्वियसली आपको ये चीज़ दिख जाती है। X3 के अंदर राइड क्वालिटी बेटर आपको ऑब्वियसली मिलती है, क्योंकि you got the better tyres as well. Screen आपको काफ़ी ज़्यादा बेटर मिल जाता है। X2 का स्क्रीन जो थोड़ा सा अलग है, X3 का स्क्रीन काफ़ी काफ़ी ज़्यादा विविड है, काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट है और काफ़ी ज़्यादा कैची भी है। Come on, I mean LCD display यार, तो फिर we have to give the respect that it deserves, ठीक है। अब लेकिन जो है डिस्क ब्रेक विस्क ब्रेक सारी चीज़ें सेम है, लकड़ा बस भाई ये सीधा है, उसके अंदर लकड़ा थोड़ा टेढ़ा है। अब इसके अंदर भी ये चीज़ हो सकती है कि भाई अगर आपकी साइकिल पार्क होती है ना जैसे कि सोसाइटीज़ में, और आप वहाँ पे charging socket and you take the battery to your home and then charge it, तो अलग चीज़ है। तो फिर I would say शायद X2 ले लो, क्योंकि फिर X3 charge कर नहीं पाओगे। पर अगर आप ऐसा रो हाउसेस टाइप में लेते हो या अगर आपके पास सॉकेट है तो आप X3 ले सकते हो। अब लेकिन ये दोनों के बीच में जो फ़र्क है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा है। एक तो सत्ताईस हज़ार और thirty three thousand, six thousand rupees का फ़र्क है, जो कि जो पैसे गए ना वो टायर के अंदर गए, क्योंकि you get seven hundred C C वाले गुड हार्टेक्स मोटे अच्छे खासे tyres, wider handle bar as well and the beautiful display. ये सारी चीज़ें ये वाली साइकिल के अंदर नहीं, थोड़ा हैंडल बार इसका भी वाइड है, ऐसा नहीं, और थोड़ा सा ऐसे थोड़ा सा क्या बोलते हैं स्क्वीज्ड अप है हल्का सा। एंड यस बैटरी जो है वो आप आराम से घर पे लेके जाके चार्ज कर सकते हो। प्लस इसके टायर्स भी बड़े हैं, I think इसके 29 इंच के टायर्स, इसके 27.5 इंच के ही टायर्स हैं, तो टायर साइजेस में भी फ़र्क है। तो अगर MTB के हिसाब से देखो ई बाइक खरीद रहे हो और आपको ट्रेल्स पे भी जाना है, आपकी ऑफ रोडिंग भी है, तो फिर आप X3 confirm लो, क्योंकि ये आपको बहुत बेटर परफॉर्मेंस देगा। बट कुछ लोग होते हैं जो इलेक्ट्रिक साइकिल सिर्फ रोड पे चलाना चाहते हैं, कम्यूटिंग पर्पज़ के लिए, कॉलेज जा रहा है, स्कूल जा रहा है, ऑफिस जा रहा है, धनिया पुदीना खरीदने के लिए, सब्जी वब्जी, सेकेंडरी टाइप ऑफ व्हीकल, तो फिर आपको X2 खरीद लेनी चाहिए, क्योंकि भाई ये ट्रेल्स के ऊपर लेके जाने के लिए yes it's an MTB, but if you really want to buy, अगर वीडियो देख ही रहे हो तो I would say X3 खरीदने चले जाओ। अब डिफरेंट कलर्स भी मिल जाते हैं। X1 के अंदर I think आपको ब्लू मिल जाता है, X2 के अंदर मेरे को ये पता नहीं यार, एक मैं लगा दूंगा इमेज, और X3 के अंदर आपको एक ब्लैक कलर का देखने के लिए मिल जाता है। तो कलर्स की भी आपको काफ़ी ज़्यादा चॉइसेस है। इन the end अगर मेरी मानो तो यार X3 is truly the better cycle, क्योंकि इसकी राइड क्वालिटी मैंने चलाई है काफ़ी देर तक, काफ़ी टाइम तक, इसकी राइड क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेटर है comparatively to X1 and X2। पर भाई हमारे ऑडियंस में पैसे वाले लोग ज़्यादा है नहीं, थोड़े कम पैसे वाले लोग भी, तो उनकी भी बात करते हैं। अब क्या है देखो, बहुत स्मार्ट होती है कंपनीज, ठीक है। जो डिफरेंसेस है ना इसके अंदर, जो तीन मेजर डिफरेंसेस हैं, वो सॉर्ट ऑफ एक इलेक्ट्रिक साइकिल जब आप खरीदते हो ना तो ये मैटर करते हैं, जैसे कि डिस्प्ले मैटर करता है, आपके टायर की क्वालिटी, टायर का साइज भी मैटर करता है। तो यही चीज़ इन्होंने अलग दे दी यार, जो चीज़ एक्चुअली एक्चुअली मैटर करती है ना वही चीज़ इन्होंने थोड़ी सी अलग दे दी। एंड प्लस बैटरी कैपेसिटी सारी चीज़ें सेम है, बट डिस्प्ले होना एक इलेक्ट्रिक साइकिल में बहुत बड़ा पॉइंट हो जाता है, क्योंकि जब आप प्रैक्टिकली उसको यूज़ करने निकलोगे ना सड़क के ऊपर, तब you want to know how far are you going, how long are you going for, कितनी आपने साइकिल चला ली। ये सारी चीज़ें तो बेसिक यार, कोई भी गाड़ी लेता है, स्कूटी लेता है, बाइक खरीदता है, तो ये सारी चीज़ें तो हमें पता ही होनी चाहिए। तो same goes with electric cycle. अब यही है यार कि X1 में ये चीज़ है नहीं, X2 में ये चीज़ है और X3 में है। अगर पैसे का थोड़ा झंझट है, अगर आपको लगता है आपको तीस हज़ार से ऊपर इलेक्ट्रिक साइकिल में इन्वेस्ट नहीं करने हैं, तो मैं आपको बोलूँगा फिर आप X2 ले लो, क्योंकि X2 के अंदर आपको स्क्रीन मिल जाता है। I will obviously से कि स्क्रीन मिल जाता है, पर यही यार इसका डंडा नीचे यार, इसका डंडा थोड़ा ऊपर है, तो ये दिखने में मेरे हिसाब से थोड़ी ज़्यादा बेटर है। ये थोड़ी सी यूनिसेक्स वाली फीलिंग आपको देती है। अब बस यार फिर ये है चीज़ है कि यार डिस्प्ले मैटर करता है। मेरे हिसाब से आप इलेक्ट्रिक साइकिल लो तो आपके पास डिस्प्ले होना चाहिए, अनलेस एंड अनटिल आपकी यूसेज है। देखो X1 बहुत अच्छी साइकिल है, ट्रूली बहुत अच्छी साइकिल है, this is a gem of a product genuinely. बस इसके अंदर स्क्रीन नहीं यार, आपको आप एक्चुअली देख नहीं सकते कितनी चलाई कितनी नहीं। येस you know कि कितनी बैटरी है, पर वो भी पॉइंट पॉइंट के सिस्टम में है यार, तो वो थोड़ा सा यार मतलब थोड़ा घचपच हो जाता है वो मामला। तो डिलीवरी करनी है, किसी को पास में जाना है, रेस्टोरेंट वाले, इवन वाले, या अगर आप सोसाइटी में चला रहे हो या कुछ टाइप, तो ये साइकिल बहुत परफेक्ट है। और अगर आपको एंग्जाइटी का कुछ इशू नहीं है रेंज के साथ, तो फिर पक्का X1 खरीद लो। एंग्जाइटी रेंज का है भाई issue, you want to know कितनी चलाई कितनी नहीं, X2 then I would say is the perfect balance between X3 and X1. But if you just want to go for a good cheap electric cycle, then I feel you should go for the EMotorad X3, because truly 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 इसकी राइड क्वालिटी बहुत ज़्यादा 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 अच्छी है and it's too much fun to ride this cycle. तो ये सारी चीज़ें हैं, बहुत स्मार्ट है यार ये कंपनीज। ये ना जो मेजर चीज़ होती है ना डिस्प्ले, उसी के अंदर खेल गए, और जो टायर है यही चीज़ के अंदर इन्होंने बहुत अच्छा प्ले कर लिया है। बस उसकी बैटरी भी अंदर है, पर ये है डिस्प्ले होना मेरे हिसाब से ज़रूरी है। बाकी ईच टू इट्स ओन भाई, आपको अगर ऐसा लगता है कि आपको डिस्प्ले उतना ज़रूरी नहीं है, कोई देखने की, दोनों साइकिल को देखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, X1 चुपचाप जाके खरीद लेना। पर है भाई डिस्प्ले खरीदने का है कि डिस्प्ले भी चाहिए और हमें चलानी भी है, तो X3 versus X2 वाली सिचुएशन आ गई है, छः हज़ार रुपये का फ़र्क भी आ रहा है, सत्ताईस ये थर्टी थ्री ये, तो यार मैं बोलूँगा कि आप X3 ले लो, मैं बोलूँगा X2 मतलब देखो छः हज़ार रुपये के लिए आपके पास बेटर साइकिल आ जाएगी विथ बेटर राइड क्वालिटी। वो जब आप चलाओगे ना तो वो छः हज़ार रुपये आपके पेट में आराम से समा जाएंगे। पर अगर वो इशू भी है तो X2 बिल्कुल ख़राब साइकिल नहीं है। तो यही तीन मेजर फ़र्क है X1, X2, X3 के अंदर। पहला फ़र्क डिस्प्ले, दूसरा फ़र्क टायर का है, और तीसरा फ़र्क ये दोनों की बैटरी बाहर है, इसकी बैटरी अंदर है। और चौथा फ़र्क जो थोड़ा बहुत है वो ये है कि भाई जो एम्पियर आवर्स होते हैं बैटरी के वो इसके अंदर 7.0 है, इसके अंदर 7.65 है। और अगर थोड़ा सा और फ़र्क तो भाई इसकी राइड क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेटर है और इसकी राइड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है कंपेरेटिवली टू X3। Individually देखो तो बहुत अच्छी है भाई। तीनों के ऊपर इंडिविजुअल वीडियोस एज वेल है, मैंने बता दिया किसको कौन सी सिचुएशन में कैसी क्या साइकिल खरीदनी चाहिए अपने हिसाब से। So this brings us to the end of the video. EMotorad X1 versus X2 versus X3। भाई बहुत बोल लिया मेरे को लग रहा है मैंने इसके ऊपर। सो I hope आप लोगों को इसमें बिल्कुल थोड़ी ना थोड़ी मदद मिली होगी। मिली हो तो भाई कमेंट्स के अंदर बता देना, अच्छा लगता है जब आप लोग अप्रिशिएट करते हो, मैं भी रिप्लाई करता ही रहता हूँ। लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़ करके चले जाना चैनल को। And before I end this video I will genuinely tell you one thing, जब भी इलेक्ट्रिक साइकिल खरीदने जा रहे हो एक ही बार खरीदोगे साइकिल, बार बार खरीदोगे नहीं। तो try to go for the best and the best product for yourself, for your need, and एक वाइज डिसीजन लेके आप साइकिल खरीद लेना। So yes, like share subscribe please again करके जाना। EMotorad की ये थी भाई सीरीज, ये अब कंप्लीट हो गई, अब अपन दूसरी साइकिल रिव्यू करेंगे बढ़िया तरीके से। And see you guys next time.